इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, जहां पर agreement करने की काफ़ी सारी टर्म्स कंडीशन है, कब agreement आपका वॉइड हो जाता है, कब आप उसे एनफोर्सेबल कोर्ट में लागू नहीं करा सकेंगे, काफ़ी सारी टर्म्स कंडीशन है। और अगर आप भी करना चाहते हैं कोई agreement या करार किसी के साथ में, चाहे वो किसी भी बात को लेकर के हो, बिजनेस को लेकर के हो, शादी को लेकर के हो, आपका आ, कोई प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने संबंधित, आपकी गाड़ियाँ खरीदने या बेचने संबंधित हो, या किसी कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट हो, उन सारी बातों को कंसीडर करने के लिए agreement की क्या टर्म्स कंडीशन रहेगी आपको जानना ज़रूरी है। इस बार वीडियो में मैं आपको जानकारी देने का करूंगा प्रयास। नमस्कार, आपने शुरुआत की अशोक पांडे के साथ Legal Advice में, जहां पर हम कानून की बात करते हैं। सेक्शन 25 कहता है ऐसे कोई भी agreement जो कि वॉइड है उसे लागू नहीं किया जा सकेगा। अब जैसे फॉर एग्जांपल हम समझते हैं किसी व्यक्ति ने किसी के साथ में agreement किया, करार किया रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज के लिए, यानी जो सेक्शन 26, मैं अपनी बेटी को किसी दूसरे पर्सन से शादी करने के लिए रोकने का agreement करता हूं, तो क्या, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज ये नहीं चलेगा, आप ऐसा agreement नहीं कर सकते क्योंकि सेक्शन 26 इसके बारे में कहता है। मैंने अपनी गर्लफ्रेंड के साथ में एक agreement कर लिया कि तुम किसी और के साथ में शादी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि तुमने और मैंने agreement किया है, तो इस वजह से ये भी इनवैलिड हो जाएगा। तो ये समझना ज़रूरी कि शादी के मामलों में जो कि रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज होगा वो वॉइड होगा, उसे कानून में एनफोर्सेबल इस तरीके के agreement को नहीं कराया जा सकेगा। ये इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात, रिस्ट्रेंट ऑफ trade, किसी को व्यापार करने से रोकना, सेक्शन 27 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। इसका क्या मतलब है? मोहल्ले पड़ोस में आपने देखा होगा या किसी एक जगह पर आपने देखा होगा किराने की दुकान है, ग्रॉसरी की दुकान है या कोई और दुकान है, वहाँ पर क्या उसने वो दुकान खोल करके रखी है तो वो किसी अपने दूसरे व्यक्ति को वहाँ पर वैसी दुकान खोलने से रोक सकता है क्या? आपने कभी इसके ऊपर ध्यान दिया? वो नहीं रोक सकता, क्योंकि इंडियन लॉ कहता है, जो कि सेक्शन 27 है, agreement restraining trade under the act are void. मतलब आप किसी व्यक्ति को रोक नहीं सकेंगे कि वो उसी प्रकार का बिजनेस ना कर सके। अब जो मुकेश अंबानी है, जियो जैसी एक उन्होंने कंपनी बना दी, तो क्या वो दूसरे किसी एयरटेल को या वोडाफोन आइडिया को या एक्स वाई जेड कंपनी को रोक सकते हैं क्या कि वो वैसा ही व्यापार ना करे? बेशक नहीं रोक सकते, यही नहीं रोक सकते क्योंकि सेक्शन 27 कॉम्पिटेंस एक्ट, कंपटीशन एक्ट एक दूसरा है, उसके ऊपर कभी और बात करेंगे, वो एक दूसरी बात है। लेकिन रिस्ट्रेंट ऑफ trade के लिए, व्यापार करने के लिए, बिजनेस करने के लिए आप किसी को रोक नहीं सकेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस वजह से आपने देखा होगा कि अगर आप किसी मार्केट में जाते हैं, कपड़े की दुकान है तो बहुत सारी, ऐसा क्यों नहीं कि एक ही व्यक्ति है और वो मोनोपोली वहां पे कर ले, केवल खुद ही कपड़े बेचे, खुद ही खरीदे, खुद ही मुनाफा कमाए, ऐसा क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि सेक्शन 27 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है रिस्ट्रेंट ऑफ trade. अगली बात है लीगल प्रोसीडिंग में रिस्ट्रेंट करना, सेक्शन 28। इसका क्या मतलब है? मतलब मैंने आपके साथ में एक agreement किया agreement किया कि हम ये बिजनेस करते हैं, बिजनेस का जो भी फायदा नुकसान टर्म्स कंडीशन होगी वो इस तरीके से, लेकिन अगर कोई डिस्प्यूट हुआ तो आप कोर्ट नहीं जाओगे। इस तरीके का कोई agreement करना इनवैलिड है। इस तरीके का agreement नहीं किया जा सकता जहां पर किसी को कानूनी प्रक्रिया पे जाने, कानूनी न्याय पाने से वंचित किया जा सके। और यही है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का सेक्शन 28 जो कहता है agreement restraining legal proceeding under the section 28 of the act are void. किसी को रोका नहीं जा सकता, किसी को रिस्ट्रेंट नहीं किया जा सकता। अगली जो बात है वो है सेक्शन 29 की, जहां पर agreement होते हैं अनसर्टेन इवेंट्स के, मतलब ऐसा कोई इवेंट जो अनसर्टेन है। जैसे मान लेते हैं कि किसी ने कोई agreement किया कि 100 टन्स ऑयल खरीदना है मुझे आपसे इतने पैसों पर, 100 टन ऑयल एग्जिस्ट ही नहीं करता, वो agreement आपका अनसर्टेन इवेंट के लिए हो गया, तो उसकी कोई वैलिडिटी नहीं होगी, वो वॉइड हो जाएगा, वो खत्म है, उसको आप कानून से एनफोर्स नहीं करा सके, लागू नहीं करा सकते। मैंने कोई ऐसा agreement आपके साथ में कर लिया कि नहीं मैं आपको इतने एक्स वाई जेड अमाउंट का ये सामान बेचूंगा, जबकि वो सामान अस्तित्व में ही नहीं है, है ही नहीं, मैं दे ही नहीं सकता आपको। तो जो इम्पॉसिबल इवेंट्स हैं, उसके अनसर्टेन इवेंट्स हैं, उसका कोई agreement या करार कर लेना वो इनवैलिड होता है और वो वॉइड होता है under section 29 Indian contract act की डेफिनेशन में। वेगरिंग agreement भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहां पर आप जुए या सट्टाबाजी से संबंधित कोई agreement करते हैं किसी के साथ में। अब ये क्या है, ड्रीम इलेवन जैसी टीमें बनी हुई है, आपने बहुत सारे ऑनलाइन गेम देखे होंगे जहां पे लूडो किंग हो गया, ड्रीम इलेवन हो गया, और भी जो आईपीएल में सट्टेबाजी और ये सब सारी चीज़ें कर, ये सब कुछ वेगरिंग agreement में आते हैं सेक्शन 30 में। मतलब इस तरीके के agreement इलीगल हैं क्योंकि इसको लेकर के कोई स्पेसिफिक कानून अलग से नहीं बता बना ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे रेगुलेशन लगाने के लिए, इस वजह से कर रहे हैं। जिस दिन नहीं होगा तो ये सारे के सारे इलीगल हैं मेरे हिसाब से। आप और भी इस पे एडवाइस ले लीजिएगा। Under section 13 agreement of wager, तो इसके अंडर ये आ जाता है। और इस तरीके के सारे जो आप ऑनलाइन गेम वगैरह प्लेटफॉर्म खेलते हैं जहाँ पे जुए सट्टेबाजी करें, वो ट्रेड, ट्रेड अलग होता है, ट्रेड ऑफ बिजनेस जो कि सेबी के रेगुलेशन में होता है जहाँ पर शेयर की खरीद फरोख्त आप करते हैं, वो एक अलग बात है। अभी तो आप क्रिप्टो करेंसी में भी कर रहे हैं, बट उसके ऊपर भी कोई रेगुलेशन नहीं है, तो गवर्नमेंट उस पर कुछ, अ, रेगुलेशन लाने की तैयारी पर है। लेकिन उसके साथ आपने देखा होगा ड्रीम इलेवन आईपीएल टीम लोग बनाते हैं, जुआ खेलते हैं और बाकी सारी तमाम सारी चीज़ें, तो ये सब इलीगल है, गैर कानूनी है या वॉइड है, आप ऐसा समझ सकते हैं। इस तरीके की कोई agreement की कोई एनफोर्सेबिलिटी नहीं है। कब आपको धोखा देकर के इस तरीके की कंपनियां बंद हो जाएं कोई भरोसा नहीं है।
सेक्शन 56 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो इम्पॉसिबल इवेंट्स की बात करता है। ऐसे इवेंट्स जो इम्पॉसिबल हैं, मतलब मैंने किसी के साथ में agreement कर लिया शादी करने का और उस टाइम पर या उस टाइम के पहले मैं पागल हो जाता हूँ। अब जो पागल हो गया तो इस वजह से इम्पॉसिबिलिटी आ गई और मैं वो शादी नहीं परफॉर्म कर सकता। हालांकि शादी के जो agreement होते हैं वो हमारे यहाँ पे वैलिड नहीं होते इंडिया में, और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो था वो काफ़ी पुराना था, अंग्रेजों के टाइम का था, तो इस वजह से आप समझिए कि जो टर्म्स कंडीशन थी इंग्लिश लॉ के हिसाब से मॉडिफाइड है, बट फिर भी मैंने आपको एक एग्जांपल से बताया। तो ये इस तरीके का इम्पॉसिबल इवेंट को करने का कोई करार कर लेना वो वैलिड नहीं होता, उसे कोर्ट से एनफोर्सेबल नहीं कराया जा सकता, जो कि सेक्शन 56 कहता है। सगाई जो होती है तो क्या वो सेक्शन 56 के दायरे में आएगी? जो हम लोग सगाइयाँ करते हैं, एंगेजमेंट करते हैं, तो क्या आएगी? एक तरीके से वो भी तो agreement की कंडीशन पे ही आ गया ना कि आप आइए उंगली में ये पहनाइए और ये, बट वो ठीक है, वो पर्सनल लेवल पे आप करते हैं, उसके लिए कोई आप रिटर्न agreement या कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते, इस वजह से वो सेक्शन 56 के दायरे में नहीं आता। तो किसी के साथ अगर आपने एंगेजमेंट कर ली और अगर सामने वाला चाहे लड़का है या लड़की एंगेजमेंट के बाद में पलट जाता है, मुकर जाता है, तो क्या आप उसे कोर्ट से ज़बरदस्ती शादी के लिए मजबूर कर सकते हैं? जी नहीं, आप नहीं कर सकते। और यही है सेक्शन 56। हालांकि शादी का जो है मैंने आपको एक और बताया था रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज, उसमें भी आ जाएगा, but it is also covered under section 56। But क्या सगाई आएगी या नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। I have a lot of confusion. मुझे लगता है कि एक तरीके का agreement ही है, वर्बल agreement है, है ना, सोसाइटी के तौर पर। आपका क्या मानना है वो ज़रूर बताइएगा। हालांकि हम अभी जो बात कर रहे हैं वो इम्पॉसिबल इवेंट्स की कर रहे हैं, ऐसा इवेंट जो हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, जिसे करना असंभव है। अगर ऐसा कोई agreement भी किया जाए तो वो कोर्ट से एनफोर्सेबल नहीं हो सकता और इस वजह से ये agreement अंडर सेक्शन 56 वॉइड होते हैं, लागू नहीं कराए जा सकते। आपको ये सारी जानकारी जो मैंने आपको सेक्शन 26, सेक्शन 27, 28, 29, 30 और 56 यानी 56 में बताई, आपको ये कैसी लगी, पसंद आई हो मुझे ज़रूर बताइए। कोई प्रश्न है कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए और किसी परेशानी के लिए करना चाहते हैं बात बेशक कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपॉइंटमेंट है लिंक का, जहां से आप डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके मुझे कर सकेंगे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें, क्योंकि आप देते हैं आपका कीमती महत्वपूर्ण समय। इस वजह से बहुत शुक्रिया आप सभी का।